आज का हमारा टॉपिक है excess pressure inside a liquid drop, जिसको हम पानी की बूंद भी कहते हैं। अब आपने देखा होगा जो लिक्विड ड्रॉप है उसके सारे सरफेस पे लिक्विड मॉलिक्यूल्स होंगे। तो लिक्विड मॉलिक्यूल सरफेस टेंशन की वजह से क्या करेंगे, अंदर की तरफ को फोर्स लगाएँगे। सारे जो सरफेस पे जो मॉलिक्यूल रहेंगे वो सब अंदर की तरफ को फोर्स लगाएँगे ड्यू टू सरफेस टेंशन, जो हम टॉपिक पढ़ रहे हैं सरफेस टेंशन। लेकिन ये कह रहा है कि कभी भी आपका जो लिक्विड ड्रॉप है वो ज़ीरो नहीं होगा, बिल्कुल आपका ख़त्म नहीं हो जाएगा। ज़ीरो का मतलब ये है कि जो प्रेशर सरफेस टेंशन ये लगा रहा है इसकी वजह से वो बिल्कुल ही ज़ीरो साइज नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो है वो इनसाइड जो प्रेशर रहता है वो आपका थोड़ा सा ज़्यादा रहता है आउटसाइड प्रेशर से। तो मतलब ये हुआ कि अंदर का जो प्रेशर है वो बाहर वाले प्रेशर से ज़्यादा होगा, that means we have excess pressure inside the drop. अब ये जो एक्सेस प्रेशर आपका अंदर रहता है ये आपके सरफेस टेंशन को बैलेंस करता है। सरफेस टेंशन क्या चाहती है? ड्रॉप को छोटे से छोटा करना चाहती है, लेकिन ड्रॉप अपनी एग्जिस्टेंस के लिए अंदर से प्रेशर लगाता है और ये जो प्रेशर अंदर से लगता है बाहर वाले प्रेशर से जितना ज़्यादा होगा, जिसको नाम देंगे हम एक्सेस प्रेशर, वो उस सरफेस टेंशन को बैलेंस करेगा, काउंटर बैलेंस करेगा, ठीक है। और इस वजह से हमारे पास लिक्विड ड्रॉप की एग्जिस्टेंस रहती है कि लिक्विड ड्रॉप की आपकी शेप रह जाएगी, वो ख़त्म नहीं होगी, बल्कि ज़ीरो साइज नहीं उसका बनेगा, ठीक है। इस एक्सेस प्रेशर के लिए हम आज आर्टिकल करेंगे। तो जैसा मैंने आपको कहा, excess of pressure inside the drop will provide a force acting outwards, counter balance the resultant force due to surface tension. जो सरफेस टेंशन उसके साइज को छोटा करना चाहती है उसको एक्सेस प्रेशर क्या करेगा, काउंटर बैलेंस करेगा। And the liquid drop is in equilibrium, और लिक्विड ड्रॉप आपका इक्विलिब्रियम में रहेगा। तो एस आ गया सरफेस टेंशन जो लिक्विड ड्रॉप को के साइज को छोटा करना चाहता है, पी नॉट आ गया एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो बाहर से लगेगा, और पी आई आ गया total pressure inside the drop, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि अंदर का प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज़्यादा होगा, और कितना ज़्यादा होगा उसको नाम दिया गया है P, that is P I minus P naught, where P is called excess pressure inside the drop. तो ये चीज़ आपने अच्छे से समझनी है। ड्यू टू एक्सेस प्रेशर, क्योंकि अंदर प्रेशर ज़्यादा है तो हम एज्यूम कर लेते हैं कि उसका जो रेडियस है, उसका जो ड्रॉप का साइज है वो थोड़ा बढ़ेगा। तो रेडियस हम कहते हैं कि डेल्टा आर इंक्रीज कर गया। जैसा कि डायग्राम में आप देख रहे हो, जो डार्क लाइन है वो है एक्चुअल ड्रॉप, और प्रेशर की वजह से उसका थोड़ा सा साइज इंक्रीज होगा। जो इसका रेडियस कैपिटल आर है तो उसमें थोड़ा सा और इंक्रीज होगा डेल्टा आर।
तो डेल्टा आर मतलब टोटल रेडियस कितना हो जाएगा अब, आर प्लस डेल्टा आर, ठीक है। और ये डॉटेड लाइन हमें दिखाएगी नया जो साइज रहेगा लिक्विड ड्रॉप का, जो थोड़ा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इसमें क्योंकि आपने थोड़ा सा साइज इंक्रीज किया है तो कुछ वर्क हुआ होगा उसको साइज को इंक्रीज करने के लिए, वो वर्क होगा फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो what is force, it is pressure into area, और डिस्प्लेसमेंट हम लेंगे इंक्रीज इन रेडियस, जो डिस्प्लेसमेंट हुई वो हुआ उसका रेडियस थोड़ा सा बढ़ा, जो डेल्टा आर हम ले रहे हैं, ठीक है। तो प्रेशर है पी, जो हमने एक्सेस प्रेशर है वो पी हमने एज्यूम किया हुआ है, और एरिया जो स्फेरिकल ड्रॉप होते हैं, स्फेरिकल मतलब टेनिस बॉल जैसे, उनका जो एरिया इंक्री आपका रहता है वो होता है फोर पाई उसका रेडियस का स्क्वायर, आर स्क्वायर, और डेल्टा आर आ गया इंक्रीज इन रेडियस, ठीक है। तो इंक्रीज इन सरफेस एरिया, अब जो आपका एरिया बढ़ा वो कितना बढ़ा, तो आप देख सकते हो ये जो डॉटेड लाइन है ये आपका बड़ा है कहाँ से, इस डार्क लाइन से। तो ये जो डार्क लाइन से कितना ज़्यादा बड़ा है, तो हम क्या करेंगे, डॉटेड वाले का टोटल सरफेस एरिया अंदर वाले के साथ माइनस अंदर वाले का एरिया, इसको अगर हम माइनस कर देते हैं, ठीक है, four pi R plus delta R का होल स्क्वायर मतलब डॉटेड, और उसमें से काट लेंगे कौन सा हिस्सा, ये डार्क वाला हिस्सा काटेंगे, तो डार्क वाला हिस्सा काटेंगे minus four pi R square. तो ये जो बचेगा, अगर ये पीस आप यहाँ से काट के निकाल दो तो सिर्फ आपके पास ये शेडेड जो आपका कलर में फेस है ये रह जाएगा, जिसको हम बोलेंगे इंक्रीज इन सरफेस एरिया। तो आर प्लस डेल्टा आर का होल स्क्वायर खुलेगा तो R square plus two R delta R plus delta R square, ठीक है, ये वाला खुल गया और आर स्क्वायर इसका रह जाएगा, फोर पाई मैंने दोनों से कॉमन ले लिया। तो इसमें जो डेल्टा आर है, क्योंकि डेल्टा आर अपने आप में स्मॉल है तो उसका स्क्वायर और भी छोटा हो जाएगा, ठीक है, तो और छोटा हो जाएगा तो हम इसको डेल्टा आर स्क्वायर को निगलेक्ट कर सकते हैं। आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास बचेगा टू आर डेल्टा आर, तो ये बच जाएगा eight pi R delta R, ठीक है। ये हमारे पास क्या हो गया, ये हो गया इंक्रीज इन एरिया, ठीक है, इंक्रीज इन एरिया हो गया। तो अब ये कहता है therefore increase in potential energy, तो ये आ जाएगा increase in surface area into surface tension, ये जो हमने पहले भी इसका एक्सप्रेशन किया हुआ है। तो इंक्रीज इन सरफेस एरिया को सरफेस टेंशन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगी। हमारे पास जो इंक्रीज इन एरिया है वो है eight pi R delta R और सरफेस टेंशन है एस। अब ये बोलता है as the drop is in equilibrium the increase in potential energy is at rest is at the cost of work done by excess pressure. जो आपका एक्सेस प्रेशर वर्क कर रहा है वो आपका इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होना चाहिए अगर आपका ड्रॉप इक्विलिब्रियम में है, ठीक है। तो P into four pi R square into delta R should be equal to eight pi R delta R into S. Simple सी बात है, जो आपका इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी है वो किस कॉस्ट पे हुई है, जो एक्सेस प्रेशर ने वर्क किया है, ठीक है। तो ये दोनों आपस में इक्वल होने चाहिए। यहाँ से कैलकुलेशन करेंगे तो P आ जाएगा टू एस बाई आर और P को हम लिख सकते हैं P I minus P naught is equal to two S by R. तो this is the expression for excess pressure inside a liquid drop, ठीक है। लिक्विड ड्रॉप होता है जिसके अंदर भी आपके लिक्विड रहेगा।
तो ऐसा ही एक और आर्टिकल हम इसमें देखते हैं, वो है आपके पास excess pressure inside a soap bubble, ठीक है। तो soap bubble आपने देखा होगा, soap bubble क्या होता है, उसके बाहर भी एयर होती है और अंदर भी एयर होती है। ये आपने बड़े ध्यान से समझना है कि soap bubble में बाहर भी एयर है और अंदर भी एयर है। इस वजह से हमारे पास दो सरफेस एरिया आ जाते हैं, एक बाहर की तरफ को एक अंदर की तरफ को, ठीक है। तो आपने बाकी आर्टिकल बिल्कुल सेम एज it is ही करना है जैसे आपने ऊपर किया, डायग्राम भी आपका सेम ही बनेगा ऑलमोस्ट, ठीक है। आपका जो चेंज आएगा वो आएगा the effective area in increase in area. The effective increase in area पिछले केस में क्या था, four pi R plus delta R का whole square minus four pi R square. तो यहाँ पे हमने टू से इसको मल्टीप्लाई कर दिया। तो टू से क्यों मल्टीप्लाई किया ये मैंने आपको बता दिया कि soap bubble जो रहता है आपका उसके दो एरिया रहते हैं, एक अंदर एक बाहर, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास पहले केस में कितना आया था, eight pi R delta R, यहाँ पे आएगा sixteen pi R delta R. फिर अगेन वही जो इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी होगी वो होगा increase in surface area into surface tension. तो वही आपने एक्सप्रेशन लिखना है, ठीक है। As the increase in potential energy किस वजह से है, work done by excess pressure की वजह से है, तो वही इक्वेशन आपने आमने सामने इक्वेट करनी है। तो हमारे पास रिजल्ट जो पहले वाले केस में था वो था टू एस बाई are, अब कितना हो गया फोर एस बाई are. तो ये बेसिक डिफरेंस है, आपने दोनों में ध्यान में रखना है, ठीक है। कि एक तो आपका क्या है, जो लिक्विड drop है उसमें हमारे पास जो एरिया रहता है वो रहता है आपका सिंगल, और जो आपका लिक्विड बबल है उसमें हमारे एरिया क्या होता है आपका डबल हो जाता है। फिर इसमें एक और केस, थर्ड केस है, वो आप अगर आपका एग्जाम में आता है तो आपने लिक्विड drop की तरह ही करना है। जैसे मान लो अगर आपका लिक्विड बबल है, ठीक है, लिक्विड बबल को आप किसी लिक्विड के अंदर डाल दोगे तो लिक्विड के अंदर डालोगे तो क्या होगा, ये देखो ये डायग्राम आपका रहता है, लिक्विड के अंदर डालोगे तो जो एयर वाला एरिया है वो सिर्फ एक ही रहेगा, अंदर वाला, बाहर उसके लिक्विड हो गया, ठीक है। जैसे किसी लिक्विड के अंदर पानी बॉयल करते हो तो पानी के अंदर बुलबुले इकट्ठे होते हैं ना, देखे होंगे आपने नीचे से ऊपर की तरफ को आ रहे होते हैं बुलबुले, तो वो जो बुलबुले हैं वो क्या है, वो अंदर से एयर है लेकिन बाहर उसके लिक्विड है। तो इसमें भी हमारा जो एरिया रहेगा वो एक ही रहेगा, तो एरिया एक रहेगा तो हमारा रिजल्ट अगेन कितना आएगा, P I minus P naught is equal to two S by R, ठीक है। तो आपने याद रखना या तो air bubble in a liquid या लिक्विड drop, दोनों के लिए आर्टिकल बिल्कुल सेम है। हाँ, अगर आपका soap bubble बाहर है, हवा में है, ठीक है, तो उसके लिए आपने एरिया डबल लेना है, ठीक है, टू इंटू फोर पाई ये करके, ठीक है। तो इस तरह से ये बेसिक डिफरेंस है, ये आपने एग्जाम में ध्यान में रखना है कि आपको पूछा क्या गया है, आपको लिक्विड drop पूछा गया है या air bubble inside a liquid पूछा गया है, तो आर्टिकल वही एक ही रहेगा। लेकिन अगर आपको soap bubble दिया गया है, वो भी एयर के अंदर है, बाहर है, तो आपको फिर जो एक्सप्रेशन है वो इस तरह से फोर एस बाई are निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना। आज के लिए बस इतना ही काफ़ी है।